तो अभी फिलाल हो रहा है सुबह के साड़े आठ और और अभी निकलते हैं दिखाते हैं आप लोगों को एक बहुत सुन्दा सा ना जा रहा कि बरफ तो नहीं गिरी लेकिन अभी दूसरी जगह बरफ गिरिया वहां भी हम जाने वाले हैं तो दिखाते हैं पास वाले पाड़ हुए है अपने लाइब और देखिए दूसरा वहां पर वहां पर भी जबरफ करी हुई है और अभी हम जाने वाले हैं फिलाल एक जगह वहां जाके आपको दिखाते हैं चलते हैं रेडियो ने अभी फिलाल टाइम हो रहा है अब निकलना हम लोगों को अपने उस जगह पे और चेक आउट करना उसके बन निकलना है यहां से अपने नेक्स लोकेशन के लिए अब देखते हैं आगे वैसे तो दूप निचली हुई है देखें वाहां पर कुला बराफ है लेकिन दूप निकल तुकी है ओल्ड वनाली में अभी भी लगडियों के गर यहां पर है जो कि बहुत जादे खुशूरत लगने जासे ही है और कितना टाइम लेगा इसको रेडियोंने में इस वाले को भी जो आप कर रहा है हाँ जो कर रहा है पाच वेट कर के दी पुरी सटक चुड़ी है तुड़ी तक तरुचाब गटक मां की सूखती कटक देख होगी तना बड़क भाग क्या व्यूद आ रहा है यहां से मस्त देखें मस्त गम कि मैगी रुक के खाए जा किया मैगी मिलेगा कि ऐसी मैगी और पाड़ों के भी खाने का लगी मैजा है तो अभी स्टार्ट करते हैं खाना उसके बाद खाके फिर हमें जाना है सोलंग वैली देखते हैं अभी तो बहुत दूर है यहां से फिर भी 5-6 किलमीटर है और ऐसे रास्तों से भी से जाना है और ट्रैपिक बहुत जाते हैं तो चलिए जाट कर लेए खाके फिर जलिया ज़िकलते हैं यहां से तो फाइनली और हम सोलंग वैली पहुंच चुके हैं देखें यहां कभी पूरा जाओ तरफ गाड़ियों पर गाड़ियों पर बरफ है और चलिए पर जूता लगाए जाए जाने वाले हैं इस पर पर जाने वाले हैं इस पर पर चले बहुत पुस्किल हो रहा है तो फिलाल अब हम जा रहा है यहां पर जीप लाइन यहां से लगबल 600 मीटर तक यह जाएगा और फिर 600 मीटर आएगा इसका पर कोश्ट लगबल पांसो ग्यास पर पढ़िये रहा है किस पी जाना जाओ तक अपर शुदी झाल झाल कर दो कि बिक ли Теперь कर दो कर. इस एक रह बहुँ काने महीं at इसमेसर कैनày अभी मेड्याश्य धाया है अब यहां से लिए आगे बढ़ते हैं बेड़ो नीचे जाला फिर यहां से लिए आगे बेड़ते हैं है तरहाँ तरहाँ इतनी जब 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 पार्टी हो रहे हैं यहां पर जाने का तमने कर रहा है बट जाना पड़ेगा अब हम मनाली में सब भूम तुके हैं और अब बस कवेट करें अब हमारी आते ही हम हम यहां से निकलेंगे मनाली टू दिल्ली झाल